बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू करते हैं आज का न्यू व्लॉग। तो बिस्तर से उठते ही सबसे पहले मैं ब्लाइंड्स को ओपन करती हूँ ताकि कमरे में थोड़ी सी रोशनी आ जाए। उसके बाद मैं ब्लाइंड को प्रॉपर कर देती हूँ क्योंकि मौसम बहुत ही ख़राब है और ये सारा अंदर की तरफ़ से गीला हुआ हुआ है। तो इसलिए इस ब्लाइंड को हटा देते हैं ताकि ये जो पानी इकट्ठा हुआ हुआ है ये ड्राई हो जाए। उसके बाद मैं कोशिश ज़्यादातर मैं ये करती हूँ कि इसको मैं टिश्यू के साथ साफ़ कर दूँ ताकि ये नीचे से भी ख़राब ना हो। फंगस लग जाती है अगर हम ध्यान ना दें इसका तो इसको मैं टिश्यू के साथ, ये देखें ये हाल होता है इसका। तो रोज़ाना इसको साफ़ करना पड़ता है ताकि हम फंगस ना लगे इसको। तो टिश्यू ने तो काम नहीं किया, तो अब कोई और कपड़ा लेके इसको अच्छे से क्लीन करूँगी। उसके बाद तो मैंने विंडो को फ्रंट साइड से साफ़ कर दिया है, तो मैंने और टिश्यू ही ले लिए थे, तो अच्छे से अंदर वाली साइड से तो वो साफ़ हो गया है। लेकिन अब बाहर का नज़ारा बहुत अच्छा नज़र आ रहा है। यहाँ का तो मौसम ही कुछ ऐसा है, तो ऐसा ही रहेगा। यहाँ पे तो बारिश होनी है, होती रहेगी बारिश। उसके बाद मैं Sehrish को अब उठाया, नहीं तो मैं पहले बिस्तर साफ़ करती हूँ। अब नीचे जाएंगे क्योंकि अब Sehrish को उठाया है तो मैं बिस्तर वगैरह तो नहीं सेट कर सकती, तो अब हम नीचे जा रहे हैं। नीचे जाएंगे। उसके बाद मैं Sehrish के पापा को तो मैं देती हूँ ब्रेकफास्ट में, उनको चाहिए होते हैं वीटाबैक्स। तो वीटाबैक्स Sehrish के बाबा को तो चाहिए होता है वीटाबैक्स, तो मैं उनको वीटाबैक्स सुबह दे देती हूँ। वो मोस्टली सीरियल वीटाबैक्स या एक और क्रंची है, उसका नाम मुझे नहीं आता, वो यूज़ करते हैं, तो उनको मैं वो देती हूँ। उसके बाद मैं ख़ुद भी जो वो खाते हैं वो मैं खा लेती हूँ। उसके बाद हम सो जाते हैं। तो तकरीबन फिर हम उठते हैं। मैंने ये नीचे से भी ब्लाइंड नीचे वाले पोर्शन से भी हटा दिए हैं। तो उसके बाद मैं भी उनके साथ खा लेती हूँ, फिर वो चले जाते हैं। और मैं सर्दी बहुत ज़्यादा होती है तो Sehrish के साथ Sehrish को लेके ही बिस्तर में बैठी रहती हूँ। और फिर उसके बाद जब ये उठती है तो फिर व्लॉग वगैरह बनाते हैं, तो टीवी वगैरह भी देखते हैं हम। तो यहाँ पे मैंने टीवी सेट किया था सिटिंग रूम में। ये मैंने कुछ सिटिंग रूम का हाल है, अभी तो गंदा है, एक दो चीज़ें पड़ी हुई हैं, साफ़ नहीं की। कल रात को इधर चाय गिर गई थी तो ये सारा ख़राब हो गया, लेकिन क्या कर सकते हैं।
तो किचन मेरा साफ़ सुथरा है। ये सबसे ज़्यादा मुझे ना इस चीज़ का मसला होता है कि ये आए दिन, एक दिन साफ़ करो, दूसरे दिन कोई ना कोई चीज़ गिर जाती है तो इसका तो बुरा हाल हो जाता है। अदरवाइज़ तो ये मैंने साफ़ रखा हुआ है, लेकिन ये शीट चेंज कर कर के भी मैं तंग पड़ गई हूँ। और बाकी किचन तो साफ़ सुथरा है, सिर्फ ये एक बर्तन धोने वाला है, बाकी मैंने साफ़ करके रखे थे। तो क्योंकि मैं ब्रेकफास्ट सुबह कामी के साथ ही कर लेती हूँ, सुबह टाइम जब वो जाते हैं, तो अब इस टाइम मैं कुछ डिफरेंट ट्राई करती हूँ। सम टाइम मैं, क्योंकि मैंने ही खाना होता है, मैं सैंडविच बना लेती हूँ या कोई भी चीज़ आसानी से जो बन जाए। अकेले ने खाना होता है तो इतनी मेहनत नहीं कर सकती मैं। तो अब Sehrish बैठ तो रही नहीं थी, तो मैंने सोचा कि नीचे सिटिंग रूम में कंबल ले जाती हूँ, Sehrish को कंबल में बिठाऊंगी, टीवी लगा के थोड़ी देर दूंगी, तो ताकि ये आराम से थोड़ी देर बैठ जाए और मैं कुछ काम कर लूँ। काम बहुत करने वाले हैं, लेकिन बच्चों के साथ, जिनके बच्चे हैं वो तो समझ ही सकते हैं कि कितना मुश्किल होता है, और ख़ास करके छोटा बेबी हो तो बहुत ही मुश्किल है। बड़े को तो हम डांट डपट के चुप करवा सकते हैं, लेकिन छोटे को कैसे चुप करवाएं। तो ये मैंने कंबल लिया, अब मैं सीढ़ी Sehrish को नीचे लेके जा रही हूँ दोबारा। इतने मेरे चक्कर सीढ़ियों में लगते हैं ना, जिसकी कोई इंतहा नहीं है। ये मैंने सोफे के ऊपर कपड़ा डाला था क्योंकि हम इधर खाना वगैरह खाते हैं तो ख़राब ना हो जाए। अब मैं Sehrish को इधर लटाऊंगी। Sehrish बेटा लेट जो, ये भी लेटने को लेटने को इसका भी दिल नहीं करता, बस इसको लटाओ रोना शुरू कर देती है। ओके टीवी लगा, टीवी देख रहे हैं टीवी। तो अब इसको कुछ टीवी में लगा के देती हूँ, शायद शायद ये बैठ जाए जी। तो अब ये मैंने टीवी ऑन कर दिया है। अब हम Sehrish को तो क्या उसको दिखाना है मैंने, उसको थोड़ी आवाज़ें आती रही तो वो चुप रहती है। दोपहर का मैंने डिसाइड किया कि मैं सैंडविच बना लूँगी, रात को मैंने मैकरोनी बनानी है, तो बस और सफाई वगैरह थोड़ी करनी है, वो Sehrish सोएगी तो फिर ही होगी। तो इसी के साथ अब देखते हैं। खाने का सबसे मुश्किल होता है, तो वो तो मैंने रात को ही हस्बैंड से पूछ लिया था कि उन्होंने क्या खाना है डिसाइड करना, क्योंकि मुझे बहुत मुश्किल होती है। तो उन्होंने बता दिया था इसलिए अब डिसाइड है, फ़ाइनल है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो कल फ्राइडे है, फ्राइडे वाले दिन तो वैसे ही हम अपने ससुराल जाते हैं, उधर से खाना खाना होता है तो आसानी होती है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती। तो आसानी से खाया जा सकता है। तो अब इसी के साथ व्लॉग को ख़त्म करते हैं कि खुश रहें, आबाद रहें, अपनों का ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय। अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। अगर मेरे चैनल पर न्यू है न्यू है तो सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफिज़।